पंजाम में लुधियाना की गयास्पुरा की वेल्टेक गैस फैक्टरी में गैस रिसाव हो गया हासा बॉल्व फटने से हुआ गैस की कारण साथ में लगती एक फैक्टरी के पाच करमचारी बेहोश हो गया और ये उपचार के लिए से विल अस्पताल लाया गया है हासा सुबह करीब 8 बजे हुआ हासे की वक्त फैक्टरी में दो करमचारी मौजूद थे जो वॉल्व फटते ही बाहर आ गए इसके बाद गैस हवा में फैल गई इससे साथ में लगती एक फैक्टरी के करमचारी बेसुद हो गए हासे की जानकारी मिलते ही मैनेजर फैक्टरी में बहुचा और किसी तरह उस से साथ को बंद किया वही गैस लीग होने के बाद इलागे में अफरत अफ्री मच गई सूचना मिलने के बाद मौकी पर पहुचे पुलिस ने इलागे को सील कर लिया बेसुद करमचारी को सिविल अस्पताल लाया गया है फैक्टरी में अंडी आरेफ की टीम भी पहुच गई है इसके साथ मौकी पर जिला प्रशासन भी मौझूद है फिलहाल हालत पर काबू पालिया गया है बेसुद हुए वरकरों की पहचान दिनेश, एमली सज्जान, कुंदर कुमार, कनी और दाहर राय के रूप में हुए पेडिसों ने बताया कि गयस का रिसाफ होने से एकदम गला सोखने लगा और ऐसा लग रहा था कि सासानी बंद हो गई किसी तरह उन्होंने खुद को सभाला और उनके साथ ही उन्हें अस्पता ले गए पेडितों के मताबिक एम्बूलेंस को फोन भी किया गया लेकिन कोई एम्बूलेंस मौके पर नहीं पहुचे